नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका स्वागत है कैसे हैं आप आप सब सही होंगे स्वस्तोंगे और व्यस्तोंगे फ्रैंस मैं ये देखे का अपना कंटीनर गारण का एक छोटा सा व्यूव आपको दिखा रहे हूँ ये मैंने फिरी का कंटीनर गार्ण बनाया हुआ है कि देखिए इस तरह मैंने रखा है यह यह टैरिस में मैंने रखा है देखिए यह सब कंटीनर में लगा हुआ है बेस्टेज में लगा हुआ है और फिरी का है यह अपना सोब पूरा करने के लिए हम इस तरह भी अपने प्लांट को ग्रोव कर सकते हैं देखिए यह सब कंटीनर में देख रहे हैं और कि अच्छा healthy plant हो रखा है तो किते प्यारे लग रहे हैं देखिए देखिए धृट्ष में अ यह देखिए और विंखा भी ठोटे ठोटे कंटीनर में लगा रखाई ये बहुत प्यारा वह रखा है देखिये खिल रहा है और यह देखिए फिराइन से वाटर बोटल है इनमें भी मैंने ये गुलाब की कटिंग से लगए थी देखिए अब यह भी लगांगे की है ओर कि मैंने हलेकिए करें देखें यह मेरा कंटीनर गाड़न है जो मैंने टेरीस में रखा है देखें बनाया है आप भी बना सकते हैं और अभी इन जो भी प्लांट आप देख रहे हैं इन में कोई ऐसी खाद मैंने नहीं डाली है सिर्फ कीचन वेश्टे से ही कमपोज भी बना के डाला और उसी से लिक्विट फटिलाइजर बना के डाला है इसमें यह देखें और एस्ट्रा प्लांड मेरे बाल कौनी में रहते हैं ज्यादा वह मैं दोनों बाल कौनी में रखती हूं यह मेरा सिर्फ कंटीनर गाड़न है जो मैंने टेरेज में बना रखाया है कि देखें कि देखें कि यह मैंने यह इस तरह का सर्ड बना रखा है इसमें लगा रखा हुआ है उसी के नीचे मैंने इनको इस तरह रख दिया है कि देखें फ्रेंट्स जो मेरी तरह नियों गाड़नर है वह इस तरह अपना सौप पूरा कर सकते हैं और इससे हमें सीखने को भी कई चीजें मिलती हैं पहले हम हुआ जब सीकने शिखते हैं प्लांण्स के बारे में कई एक चीजें तो अपने कंटिनर कोई भी वेस्टेश है उसमां म्हां प्लांट्स को ग्रो कीजिए और कि अम कह आशानी से सीख सकते हैं जब अच्छी तरह हमें अच्छी तरह आ जाए तो हम अपना अच्छी तरह एक अच्छा सा गार्डन बना सकते हैं घरी में और गनी गार्डन उसमें हम अपने सब्जियां वगरा भी लगा सकते हैं फाल वगरा बोंजाई बनाके देखे फ्रेम्स आज मेरा फिर से गुडल ख हुआ है मैंने और एक कंटीनर में लगे हुए सब इस तरह है अच्छा लगे लाइक करेगा सब्सक्राब करेगा और अगले वीडियो में मिलते हैं फ्रेंस नमस्कार बाई